आज नौरात्री का तीसरा दिन है ऐसे में हम आपको ले चलते हैं रीवा के एतिहासिक रानी तलाव परिसर में बिराजी मा कालका के दर्वार में यहां मा कालका के दर्सन के लिए दूर दराज से भक्तों की भीड कठा होती है कहा जाता है कि उनके दर्सन माते से सभी दुख दूर हो जाते हैं. दूर से बहुत जादा फिर्ड लगती है कि हमारा ना पांसी चैस्वाल है यहां मतलब नवरात्र में हमेशा आते हैं यहां जो बहुत सांदी है यहां जो भी दिल से मनुकामना बाट ते है वो दिल से पूरा होता है कहते हैं काली का माता की जो मंदीर है यहां जो दिल सी मांगते हैं वहां पूरा होता है यहां जो है तो कि यहां आने के बाद बहुत सांती नहीं तो गार्डन नहीं था अब तो गार्डन भी बन गया है तो और भी अच्छा लगता है और यहां तलाब किनारे बैठना बहुत अच्छा लगता है बोटिंग करो आके और माता रानी की की तो कृपा बहुत ही है माता रानी के दर्शन करके इतनी सांथी मिलती है और देख के बिल्कुल मन मोह लेती है माता रानी जै माता दी मंदिर में आके बहुत अच्छा लगता है यहां माता जी का में भब जुरूप देखे बहुत मन अनल्दित हो जाता है यहां भग्तों की भीड काफी लगी रहती है अभी तो कम भीड रहती है पंचमी से भीड इतनी बढ़ती है कि लाइन नभी रहती है नीचे से लमडी लाइने लगती है बेवस्ता करता है यहां बेवस्ता भी काफी रहती है लोग ध्यान भी बहुत देते और यहां आगे सभी की जो होती है वो पोण होती है जब भीड रहती है तो थोड़ा सा कश होता है लेकिन माता रानी वो भी सबके करती हैं वो भी बड़े सहस्ता से दर्सन देती हैं उसमें भी कोई तकलिफ नहीं होती है तो थोड़ा सा सहन सिलता दिखानी पड़ती है जैसे लोग कहते हैं कि मोबाइल को रोज चार्ची करना पड़ता है उसी दरह मैं अपने आपको चार्ची करने मा के दर्वार में आता हूं कि हमको ऐसी कोई सक्ती प्राप्त हो गई है कि लगता है कि पहले मा के दर्सन करूं उसके बाद सारे काम को अपना काम करूं अपना जगदंविक ऐसी करबा है कि उनके अलावा मेरे को कुछ भी अच्छा नहीं लगता है